Hi everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So Jammu Kashmir SET exam की तैयारी कर रहे हर स्टूडेंट का एक कॉमन सवाल लगातार यही है कि 20 अक्टूबर को जो हमारा पेपर होने वाला था उसको कैंसिल कर दिया गया है, तो अगले एग्जामिनेशन की डेट हमें कब बताई जाएगी, हमें कितने दिन पहले ऑफिशियली ये बताया जाता है कि हमारा एग्जाम कब होगा। तो ये सारे सवाल अगर आपको भी परेशान कर रहे हैं तो आप सबके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो मैं लेकर आई हूँ, जिसमें स्टूडेंट्स आप सबको एक क्लियर आइडिया ये दे दूंगी कि कब आपका पेपर होने के चांस है और कितने समय पहले, कितने दिन या कितने महीने पहले आपको बताया जाता है कि आपका एग्जाम होने वाला है। तो चलिए फिर इसी के साथ डिस्कशन को शुरू करते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, एक चीज आप लोग नोट कर लीजिए कि ऑफिशियली आप लोगों ने ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म्स भरे हैं, आप सब एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो जो बच्चे परेशान हो रहे थे कि आप लोगों का पैसा वेस्ट हो गया, आप लोगों का समय वेस्ट हो गया, अब पेपर कंडक्ट करवाया ही नहीं जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एक चीज आप लोगों ने अच्छे से नोट कर लेनी है कि देखिए अगर फॉर्म भरा है तो हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आप लोगों का एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया ही जाएगा। ठीक है, तो आप लोग सबसे पहले तो अपनी तैयारी पर फोकस रखिए और आप सभी स्टूडेंट्स को Paper 1 में हेल्प करने के लिए एक Complete Course में लेकर आई हूँ, जिसमें स्टूडेंट्स आपको डेली हम दो से तीन लाइव लेक्चर्स के साथ पेपर से पहले पूरा सिलेबस तो कवर करवाएंगे ही, साथ ही PYQs और MCQs के साथ आपकी इतनी अच्छी रिविजन करवाएंगे कि आप लोग बहुत ईजी ट्रिक्स के साथ करेक्ट आंसर्स को आइडेंटिफाई कर पाओगे। साथ ही इस न्यू बैच में हम आपको एक स्पेशल WhatsApp ग्रुप में भी ऐड करेंगे, जहां पर अगर आपको कोई भी डाउट है, कोई भी परेशानी है तो आप अपने टीचर से कांटेक्ट कर सकते हो। एंड इसके अलावा आप लोगों को जो भी क्लास होगी उसकी PDF भी स्पेशली इस WhatsApp ग्रुप में मिल जाएगी, जिससे कि आपका नोट्स बनाने का समय भी बच सकता है। प्रीवियस ईयर के पेपर्स को बहुत अच्छे से एनालाइज करके ही ये Complete Course लाए हैं। इसका न्यू बैच हमारा मंडे से स्टार्ट होने वाला है, तो आप सभी स्टूडेंट्स इसको जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। ये नंबर आपको दे रही हूँ, इस पर आपने WhatsApp के थ्रू कॉल या मैसेज करना है और पूरी जानकारी मिल जाएगी। साथ ही कुछ फ्री वीडियोस और मॉक टेस्ट भी अवेलेबल हैं जो कि Global Online app में आपको मिलेंगे। ऐप डाउनलोड करके आपको स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में लिखना है कोर्स का नाम। कंटेंट पर जाते ही आप देखोगे कि कंप्लीट कोर्सेज अवेलेबल हैं, जहां पर आपको यूनिट वाइज फोल्डर्स मिलेंगे। आप किसी भी यूनिट से कभी भी अपनी तैयारी शुरू कर सकते हो। आप सभी को आपकी स्टेट के अलावा अदर स्टेट के PYQs के Video Lectures और PDF फाइल्स भी हम प्रोवाइड करवाते हैं, जो कि as it is upcoming examination में भी पूछे जा सकते हैं। तो ये एक ऐसा कोर्स है स्टूडेंट जो कि आप लोगों को डेफिनेटली अपने फर्स्ट अटेम्प्ट में एग्जाम क्वालिफाई करने में जरूर मदद करेगा। और इस कोर्स की वैलिडिटी सिक्स मंथ्स है। इसका मतलब ये है कि अगर आप लोगों का एग्जामिनेशन थोड़ा लेट भी कंडक्ट करवाया जाता है तो भी आप लोगों को परेशान नहीं होना है, आपके एग्जामिनेशन तक इसकी वैलिडिटी रहेगी।
अब बात करते हैं एग्जाम डेट कब हो सकती है। तो देखिए स्टूडेंट्स, आज जब मैं ये वीडियो बना रही हूँ तो सिक्सटीन्थ नवंबर है, तो ये तो हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आप लोगों का एग्जामिनेशन सिक्सटीन्थ दिसंबर तक तो बिल्कुल भी नहीं होगा। ऐसा मैं क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि यूजीसी के गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग कोई भी एग्जामिनेशन जब कैंसिल होता है या पोस्टपोन किया जाता है तो उस एग्जामिनेशन की न्यू डेट्स आप लोगों को इमीडिएटली नहीं बताई जाती। ऐसा नहीं है कि आज सोलह नवंबर को नोटिस आएगा और बोला जाएगा कि भाई नेक्स्ट संडे आपका एग्जाम है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। यूजीसी की गाइडलाइंस यही बोलती है कि आप लोग कभी भी पेपर अगर कैंसिल करते हो तो बच्चों को एटलीस्ट थर्टी डेज का समय देना चाहिए। बच्चों को एटलीस्ट थर्टी डेज पहले आपको बताना जरूरी है कि आपका एग्जाम कब होगा, ठीक है। तो ये भी मैंने आपको तब की डेट्स बताई अगर आज हमारा नोटिस जारी होता है, जिसके चांसेस फिलहाल तो थोड़े से कम लग रहे हैं, ठीक है। तो आप लोगों को अगर मैं एक ओवरऑल आइडिया दूं तो मेरे एंड पर यही है कि आप लोगों का पेपर दिसंबर मंथ के बिल्कुल एंड में होने के चांसेस हैं, ठीक है। दिसंबर में बिल्कुल लास्ट वीक में आपका पेपर होने के चांसेस है, या फिर जनवरी पंद्रह जनवरी दो हज़ार पच्चीस तक तो आपका पेपर हो ही जाएगा। तो आप लोग स्टूडेंट्स ज्यादा परेशान मत होइए। देखिए, जो भी बच्चे पहले से बोल रहे थे ना कि पेपर आने वाला है, हमारे Paper 1 की तैयारी नहीं हुई है, थोड़ा सा टाइम मिल जाता तो ये कर लेते, तो आप लोगों के लिए अब आई है ये एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी, ठीक है। ये एक ऐसी गोल्डन अपॉर्चुनिटी आई है जिसमें स्टूडेंट्स आप लोग तैयारी करिए और अपने फर्स्ट अटेम्प्ट में पेपर को क्वालिफाई करिए। तो आप लोग परेशान मत होइए डेट्स को लेकर, बस अपना पढ़ते रहिए, क्योंकि ये बात तो श्योर है कि एग्जाम आपका होकर ही रहेगा। और इस अकॉर्डिंग तैयारी करिए, ये समझ कर चलिए कि भाई बीस दिसंबर को हमारा पेपर है तो बीस दिसंबर तक कैसे हमें अपना पूरा सिलेबस भी कवर करना है, प्लस पूरे सिलेबस को एटलीस्ट दो से तीन बार रिवाइज भी करना है। अगर बीस दिसंबर तक पेपर होता है तो आपकी तैयारी उस अकॉर्डिंग फिर बहुत अच्छी हो जाएगी। लेकिन अगर उससे भी ज्यादा लेट होता है एग्जामिनेशन आपका, तो आप लोगों को और भी तैयारी मिल जाएगी रिवीजन करने की। तो ये एक बेहतर ऑप्शन है कि आप कब होगा पेपर ये सोचने से बेहतर जो चीजें पहले मिस हो रही थी उनको भी पढ़ने पर ध्यान दीजिए, ठीक है। तो ये नंबर आपको दे रही हूँ, इन पर आप सभी कॉल या मैसेज कर लीजिए WhatsApp के थ्रू और आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। सो, इसी के साथ फिर डिस्कशन को एंड करते हैं। और भी कोई डाउट्स अगर आपको हैं, कहीं पर परेशानी है, कंफ्यूजन हो रहा है, तो मुझे कमेंट करके बता दीजिए, मैं डेफिनेटली आप सभी स्टूडेंट्स की हेल्प करूंगी।